नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सूखे की मार झेल रहे Jharkhand को 100 करोड़ देगा केंद्र। केंद्र सरकार जल्द ही Jharkhand के सुखाड़ प्रभावित नौ जिलों में राहत योजना चलाने के लिए 100 करोड़ रुपए उपलब्ध कराएगी। इसे लेकर कृषि विभाग की ओर से सभी जिलों के उपायुक्तों से रिपोर्ट मांगी गई है। रिपोर्ट में अब तक छह उपायुक्तों ने जिलों की स्थिति से विभाग को अवगत करा दिया है। बाकी तीन जिलों से रिपोर्ट मिलना बाकी है। इसे लेकर कृषि विभाग की ओर से दोबारा पत्र लिखा गया है। बता दें, केंद्र सरकार ने लगातार सुखाड़ की चपेट में आने वाले Jharkhand के नौ जिलों को राहत योजना के लिए चयनित किया है। यह पंद्रहवें वित्त योजना के तहत उक्त राशि उपलब्ध कराई जाएगी। केंद्र सरकार ने इसके लिए एक निर्धारित फॉर्मेट विभाग को भेजा है। फॉर्मेट में इन जिलों से संबंधित पूरी जानकारी उपलब्ध करानी है। केंद्र सरकार ने इसके लिए 15 अगस्त की तिथि निर्धारित की थी। बता दें, इन जिलों में केंद्र की आपदा प्राधिकार ने राज्य के धनबाद, गुमला, रामगढ़, पलामू, गढ़वा, लातेहार, dumka, बोकारो, पश्चिमी सिंहभूम जिले का चयन किया है। ईडी समन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचेंगे Cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन गुरुवार को ईडी के रांची जोनल ऑफिस में उपस्थित नहीं हुए। दिन के सवा एक बजे उन्होंने मुख्यमंत्री आवास के एक कर्मचारी सूरज के जरिए एक पत्र ईडी के सहायक निदेशक को भेजा। इस पत्र के साथ उन्होंने ईडी को जानकारी दी है कि उन्होंने समन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में रिट पिटीशन दायर किया है। सुप्रीम कोर्ट में फैसला आने तक मुख्यमंत्री ने ईडी से पूछताछ नहीं करने की बात कही है। गौरतलब है कि रांची जमीन घोटाले में ईडी ने पहली बार समन जारी कर हेमंत सोरेन को 14 अगस्त को पूछताछ के लिए बुलाया था। उस दिन भी वह ईडी दफ्तर नहीं पहुंचे थे और एक कर्मचारी के जरिए एक पत्र भेजा था। इस पत्र में उन्होंने समन को राजनीति से प्रेषित बताते हुए जांच एजेंसी पर कई आरोप लगाए थे। पहले समन पर मुख्यमंत्री की ओर से भेजे गए पत्र में कहा गया था कि लोकपाल, सीबीआई और ईडी को अपनी और अपने परिवार की संपत्ति से जुड़ी सभी जानकारी दे दी है। ग्यारहवीं बारहवीं के छात्र पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कराए। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद रांची ने सरकारी स्कूलों में पढ़ाई कर रहे ग्यारहवीं व बारहवीं के छात्र छात्राओं से एनसीईआरटी संचालित स्वयं ऑनलाइन कोर्स में रजिस्ट्रेशन कराने को कहा है। पाठ्यक्रम में नामांकन के लिए 31 अगस्त तक पोर्टल खुला हुआ है। छात्रों व शिक्षकों को जानकारी देने का निर्देश दिया गया। मुख्यालय का निर्देश मिलने के बाद स्थानीय स्तर पर डीईओ भूतनाथ रजवार ने सभी स्कूलों को पत्र जारी किया है। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने जिलों के सभी स्कूलों को नोटिस बोर्ड लगाने का निर्देश दिया। स्कूलों में वार्षिक परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों का नाम एवं फोटो, स्कूलों का नाम व फोटो, अच्छी उपस्थिति एवं अच्छी हैंडराइटिंग वाले छात्रों की तस्वीर भी नोटिस बोर्ड में लगाएगी। इस संबंध में डीईओ भूतनाथ रजवार ने आवश्यक निर्देश जारी किया है।
नक्सलियों के ठिकानों में घुसेगी पुलिस। Jharkhand के गुमला व छत्तीसगढ़ के जशपुर जिलों की पुलिस नक्सलियों के खिलाफ मिलकर अभियान चलाएगी। इसके लिए जल्द रणनीति तय कर दोनों जिलों की पुलिस सीमावर्ती जंगलों में नक्सलियों के ठिकानों में घुसेगी। यह निर्णय दोनों जिला की पुलिस की बैठक में ली गई। छत्तीसगढ़ के पुलिस महानिरीक्षक बिलासपुर रेंज की अध्यक्षता में कलेक्टर कार्यालय जशपुर के सभागार में छत्तीसगढ़ के सीमा में लगे जिलों के दंडाधिकारी, पुलिस अधिकारियों के साथ संयुक्त बॉर्डर बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें सभी तरह के अंतर्राज्यीय चोर आपराधिक गिरोह पर निगरानी रखने, सीमा पर नक्सल अभियान तेज करने व चेकनाका लगातार गहनता से जांच करते हुए उचित कार्रवाई किए जाने के संबंध में विस्तृत चर्चा की गई। गुमला के बसिया अनुमंडल में घूम रहा ठग गिरोह, पुलिस ने की सतर्क रहने की अपील। बिहार के कटिहार के ठग इन दिनों गुमला जिला अंतर्गत बसिया अनुमंडल के बसिया, कामडारा व पालकोट प्रखंड के इलाकों में घूम रहे हैं। ये ठग किसी के भी घर पर अचानक पहुंच जा रहे हैं। जेवर या बर्तन साफ करने की बात कहकर घर में घुस जाते हैं। इसके बाद घर में अकेला पाकर घर मालिक को नशीला पदार्थ सुंघाकर कीमती सामान व नगद राशि लेकर भाग जा रहे हैं। इतना ही नहीं, जेवर साफ करने के नाम पर उससे बदली भी कर लेते हैं और घर मालिक को नकली जेवर थमाकर भाग रहे हैं। कटिहार के ठगों ने पालकोट व बसिया इलाके में कई लोगों को निशाना बना चुके हैं। यहां तक कि पूर्व उप प्रमुख के घर पर भी घुसकर ये ठग हमला कर लूटपाट की घटना को अंजाम दे चुके हैं। इससे पुलिस परेशान है। पुलिस अब इन ठगों को पकड़ने के लिए अपना जाल बिछाना शुरू कर दी है। साथ ही लोगों को जागरूक करते हुए ठगों से सावधान रहने की अपील किया है। Jharkhand में सरकारी कर्मचारियों की रिटायरमेंट उम्र बासठ वर्ष करने की मांग। Jharkhand में सरकारी कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति उम्र सीमा 60 से बासठ वर्ष करने की मांग तेज हो गई है। Jharkhand राज्य कर्मचारी महासंघ ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को चिट्ठी लिखकर इस पर जल्द से जल्द निर्णय लेने का आग्रह किया है। कर्मचारियों का तर्क यह है कि वर्तमान समय में 35 प्रतिशत कार्यबल के साथ सरकारी काम निपटाए जा रहे हैं, जिस वजह से अतिरिक्त कार्यबोझ से कर्मचारी दबे हुए हैं। ऐसे में चुनाव के समय और भी कार्यबोझ से कर्मचारी जूझेंगे। मुख्यमंत्री और मुख्य सचिव को लिखे गए पत्र में महासंघ ने कहा है कि एक कर्मचारी के सेवानिवृत्ति के वक्त 50 से 60 लाख देकर सरकार की होती है। वहीं ऐसे में सेवानिवृत्ति की उम्र सीमा यदि बढ़ाई जाती है तो आर्थिक दृष्टि से भी सरकार के लिए यह लाभदायक साबित होगा। गौरतलब है कि राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में विभिन्न स्तर के कुल पाँच लाख तैंतीस हज़ार सात सौ सैंतीस पद स्वीकृत हैं। इन स्वीकृत पदों के मुकाबले एक लाख तिरासी हज़ार सोलह पद पर लोग कार्यरत हैं। बाबूलाल मरांडी के खिलाफ Jharkhand के कई थानों में एफआईआर। पूर्व मुख्यमंत्री और Jharkhand बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी के खिलाफ अभद्र भाषा का प्रयोग करने को लेकर Ranchi के कांके थाना में एफआईआर दर्ज की गई है। एफआईआर में आरोप लगाया गया है कि बाबूलाल मरांडी राजनीतिक लाभ लेने के लिए शिबू सोरेन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं।
हाई कोर्ट में हाजिर हुए Jharkhand डीजीपी, क्राइम कंट्रोल मामला। राज्य के DGP Ajay Kumar Singh high court में सशरीर उपस्थित हुए। सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस दिवंगत एम वाई इकबाल के रांची स्थित जमीन को भूमाफिया द्वारा अवैध तरीके से हड़पने के मामले में जस्टिस एस चंद्रशेखर और जस्टिस अनुभा रावत चौधरी की अदालत ने कई सवाल किए हैं। इस मामले में स्वतः संज्ञान के बाद दर्ज याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने राज्य में बढ़ रही आपराधिक घटनाओं पर चिंता जताई। Jharkhand हाई कोर्ट ने डीजीपी के जवाब पर सहमति जताते हुए चार सप्ताह के भीतर बढ़ते आपराधिक मामलों को रोकने के लिए पुलिस द्वारा उठाए गए कदम के बारे में विस्तृत बिंदुवार और अद्यतन जानकारी पेश करने को कहा है। पोल खुलने के डर से केस करवा रहे Hemant. बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि भाजपा की संकल्प यात्रा में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पोल खुल रही है। इससे परेशान होकर बीते तीन दिनों में लातेहार, सिमडेगा, देवघर और रांची में चार अलग अलग एफआईआर दर्ज करवाए गए। बाबूलाल ने कहा है कि उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने की विशेष कृपा बरसाने के लिए वे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की आभारी हैं। बाबूलाल ने गुरुवार को कहा है कि आदिवासियों की बेहिसाब जमीन जायदाद हड़प कर खुद के नाम कर लेने से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी के दोबारा बुलावे पर भी मुख्यमंत्री डर से ईडी के सवालों का जवाब नहीं दे गए। सर्दी खांसी और सांस रोगियों की गहन स्क्रीनिंग हो। इस मौसम में बहुत से लोगों में सर्दी खांसी, बुखार, गले में खराश, नाक से पानी आने के साथ सांस में परेशानी के लक्षण दिखते हैं। इसे नज़रअंदाज न करें और मास्क लगाएं, चिकित्सक को दिखाएं। यह इन्फ्लुएंजा ए का एक प्रकार एच थ्री एन टू या एच वन एन वन भी हो सकता है। मानसून से पहले एवं मानसून के अंतिम दिनों में इन्फ्लुएंजा वायरस एच थ्री एन टू और एच वन एन वन का प्रकोप ज़्यादा होता है। धन्यवाद।